बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ रहे हैं सी लैंग्वेज। आज का हमारा टॉपिक है continue statement. Continue statement is used in the body of loop. It is used to transfer the control to the start of the body of loop. याद रखें, continue statement loop की बॉडी के अंदर लिखी जाती है। एक बात। दूसरी बात, इसका काम क्या है continue statement का? ये कंट्रोल को बॉडी ऑफ loop के स्टार्ट में ले जाती है। इसी बात को हम एक प्रोग्राम से, एक एग्जांपल से अंडरस्टैंड करते हैं। अगर आप इस प्रोग्राम को देखें, ये हमने एक प्रोग्राम लिखा है। प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन कहाँ से स्टार्ट होगी? वाइड मेन मेन फंक्शन से स्टार्ट होगी। इंट ए, ए क्या है? एक वेरिएबल है इंटीजर टाइप का। A is equal to one, A is less than or equal to five, A plus plus. ये हमने फॉर loop लिखी है और फॉर loop की बॉडी इस करली ब्रेस से लेकर इस ब्रेस तक है, यानी इस ब्रैकेट से इस ब्रैकेट तक है। और इसमें अगर आप यहाँ पर गौर से देखें, ये हमने continue statement को इस्तेमाल किया है। तो continue statement, पहली बात आपने क्या याद रखनी है कि बॉडी ऑफ loop यहाँ से लेकर यहाँ तक, इस ब्रैकेट से इस ब्रैकेट तक, ये बॉडी ऑफ loop है। Continue statement body of loop के अंदर लिखी जाती है। एक बात, इसका काम क्या होता है कि ये कंट्रोल को loop के स्टार्ट में ले जाता है, यानी कंप्यूटर को या कंट्रोल को loop के स्टार्ट में ले जाता है। अब ये loop कहाँ से चल रही है? वन से लेकर कहाँ तक? फाइव तक। तो इसने फाइव टाइम्स चलना है। एक बात याद रखनी है आपने कि जब फॉर loop के बाद ये करली ब्रेसेस हों तो इस loop ने इधर इस वाली करली ब्रेस से, इस वाली ब्रैकेट से वापस टर्न लेना होता है यहाँ पर। तो ए की वैल्यू क्या है हमारे पास? वन है। इसके बाद इधर आएगा one is less than or equal to five, condition true है। कंडीशन ट्रू हो तो क्या करता है? बॉडी ऑफ loop के अंदर आता है। तो ये क्या प्रिंट करेगा? हेलो प्रिंट कर देगा। ये हेलो प्रिंट हो गया। continue statement क्या करती है? यहीं से कंप्यूटर को loop के स्टार्ट में ले जाती है, यहीं से कंप्यूटर के loop के स्टार्ट में। तो ए प्लस प्लस ए की वैल्यू टू हो जाएगी। Two is less than or equal to five, condition true है, तो ये क्या प्रिंट करेगा? बॉडी ऑफ loop के अंदर आएगा। प्रिंट एफ क्या प्रिंट करेगा? न्यू लाइन पर हेलो प्रिंट कर देगा। फिर इस continue statement, continue statement यहीं से कंप्यूटर को loop के स्टार्ट में भेज देगी। ए प्लस प्लस ए की वैल्यू क्या हो जाएगी? थ्री हो जाएगी। Three is less than or equal to four, condition true, फिर क्या प्रिंट करेगा? हेलो प्रिंट करेगा।
ये continue statement पे continue statement यहीं से अगर यहाँ पर भेजेगी ए प्लस प्लस से क्या होगा, ए की वैल्यू में एक इंक्रीमेंट होगा, ए की वैल्यू फोर हो जाएगी। इसके बाद यहाँ आएगा four is less than or equal to five, condition true, ये क्या प्रिंट करेगा, हेलो प्रिंट कर देगा। फिर कंटिन्यू पे यहाँ से वापस जाएगा, ए की वैल्यू फाइव हो जाएगी, five is less than or equal to five, condition true, फिर क्या करेगा, हेलो प्रिंट कर देगा। कंटिन्यू पे आएगा, कंटिन्यू फिर यहाँ पर ले जाएगी, ए प्लस प्लस से क्या होगा, ए की वैल्यू सिक्स हो जाएगी, six is less than or equal to five, condition false. जब कंडीशन फॉल्स होगी तो ये बॉडी ऑफ loop को छोड़कर यहाँ पर आ जाएगा। तो आप इसकी आउटपुट जो है ये आएगी, यानी फाइव टाइम्स इसने क्या किया, हेलो को प्रिंट करा दिया। तो इसमें गौर कर तलब क्या बात है कि ये वाली लाइन, ये वाली स्टेटमेंट कंप्यूटर ने पढ़ी ही नहीं है, इसको रीड ही नहीं किया। अगर स्टूडेंट्स यहाँ पर ये continue statement ना लिखते तो फिर क्या होता, पहले हेलो प्रिंट कराता, फिर वर्ल्ड प्रिंट कराता न्यू लाइन पर, और फिर यहाँ पर आता, यहाँ से इसने loop ने जो है वो टर्न लेना था, वह loop ने स्टार्ट में जाना था। लेकिन क्योंकि continue statement लिखा है, continue statement क्या करती है, ये यहीं से कंट्रोल को loop के स्टार्ट में भेज देती है। तो continue statement क्या करती है, कंट्रोल को ट्रांसफ़र कर देती है loop के स्टार्ट में। तो ये वाली लाइन, ये वाली स्टेटमेंट जो प्रिंट एफ वर्ल्ड लिखा हुआ है, ये एक दफ़ा भी प्रिंट नहीं होगा, क्योंकि ये एक दफ़ा भी इसको कंप्यूटर ने रीड नहीं किया, इस वजह से ये एक दफ़ा भी ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं हुई, तो ये भी प्रिंट वर्ल्ड प्रिंट नहीं होगा, क्योंकि कंप्यूटर यही continue statement से ही कंप्यूटर loop के स्टार्ट में चला जाता था। तो इस वजह से हम continue statement का काम क्या है कि ये कंप्यूटर को या कंट्रोल को बॉडी ऑफ loop के स्टार्ट में ले जाता है, कम प्रोग्राम के नहीं, याद रखिए loop की बॉडी के स्टार्ट में ले जाता है। आमतौर पर ये जो continue statement है सिंपल ऐसे नहीं लिखते, इसको एक और एग्जांपल से हम अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि इसको हम आमतौर पर if statement के साथ लिखते हैं। तो एक और एग्जांपल से हम continue statement को अंडरस्टैंड कर लेते हैं। हम प्रोग्राम लिखते हैं hash include S T D I O dot H hash include conio dot H void main, हम लिखते हैं int x, x is equal to one, हम वाइल loop यूज कर लेते हैं हम, x is less than or equal to four, हम ये कर लेते हैं कि print f back slash n hello if x is less than or equal to 2 continue printf backslash n world. अब आपने डियर स्टूडेंट्स को गौर करना है आपने कि हमने यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये क्या है, ये बॉडी ऑफ loop है, ये वाइल loop यूज़ की है हमने, ठीक है। और यहाँ पर हम एक काम और कर लेते हैं, एक्स प्लस प्लस इंक्रीमेंट यहाँ पर लिख लेते हैं, ठीक है। अब इसकी एग्जीक्यूशन करते हैं। यहाँ पे देखें continue statement को कहाँ पर लिखा गया है, वाइल loop की बॉडी के अंदर। अब x की वैल्यू क्या है, वन है, यहाँ पर लिख लेते हैं x की वैल्यू जो है वो वन है। One is less than और इक्वल टू फोर, कंडीशन क्या हो जाएगी, ट्रू, ट्रू होगी तो यहाँ पर है एक्स प्लस प्लस से एक्स की वैल्यू हो जाएगी टू। क्या प्रिंट करेगा इसके बाद, यहाँ पर आएगा, ये प्रिंट करेगा हेलो, हेलो प्रिंट हो गया। अब x की वैल्यू टू है, two is less than और equal to two, condition true, condition true होगा तो इस continue statement को बढ़ेगा। और continue statement क्या करती है, यहीं से कंप्यूटर को loop के स्टार्ट में भेज देती है। अब x की वैल्यू कितनी है हमारे पास, टू है, two is less than और इक्वल टू फोर, कंडीशन ट्रू है, यहाँ पर आएगा। x प्लस प्लस एक्स की वैल्यू हो जाएगी थ्री, फिर क्या प्रिंट करेगा, हेलो प्रिंट कर देगा। अब x की वैल्यू क्या है हमारे पास, थ्री है, three is less than और इक्वल टू, कंडीशन फॉल्स, इसे छोड़कर कहाँ पर आएगा, वर्ल्ड पर आ जाएगा। फिर यहाँ पर आएगा, यहाँ से loop वापस जाएगी। x की वैल्यू क्या है हमारे पास, थ्री है, three is less than और equal to four, condition है true, x plus plus x की वैल्यू हो जाएगी फोर, फिर क्या प्रिंट करेगा, हेलो प्रिंट करेगा। हेलो प्रिंट करने के बाद ये आएगा, x की वैल्यू क्या है, four, four is less than और equal to two, condition true, continue statement को क्या कर, four, four is less than और इक्वल टू टू, कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स। इस स्टेटमेंट को क्या करेगा, छोड़ देगा, छोड़कर कहाँ आएगा, वर्ल्ड पर आएगा। इसके बाद कंप्यूटर यहाँ से वापस जाएगा। x की वैल्यू क्या है, फोर है, four is less than और इक्वल टू फोर, कंडीशन ट्रू हो जाएगी, यहाँ पर आएगा। x प्लस प्लस से x की वैल्यू क्या हो जाएगी, फाइव हो जाएगी। फिर क्या प्रिंट करेगा, हेलो प्रिंट करेगा। हेलो प्रिंट करने के बाद क्या करेगा, x की वैल्यू को चेक, इस कंडीशन को चेक करेगा कि x की वैल्यू क्या है, five, five is less than और इक्वल टू, कंडीशन फॉल्स, इसे छोड़कर यहाँ पर आएगा, क्या प्रिंट करेगा, वर्ल्ड प्रिंट करेगा, यहाँ से वापस जाएगा। एक्स की वैल्यू क्या है, five, five is less than और इक्वल टू फोर, कंडीशन फॉल्स होगी। जब ये कंडीशन फॉल्स होगी बॉडी ऑफ loop को छोड़कर यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर हमने इस continue statement को जो यूज़ किया है ये इफ़ कंडीशन के साथ यूज़ किया है। तो ज़्यादातर तो कंटिन्यू का स्टेटमेंट जो आता है वो इफ़ के साथ ही यूज़ किया जाता है आम तौर पर हालात में, इसको बगैर इफ़ के भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ये याद रखना कि जब भी बॉडी ऑफ, इसको एक तो पहली बात याद रखेंगे कि आपने continue statement को बॉडी ऑफ loop के अंदर इस्तेमाल करना है, एक। दूसरा, आमतौर पर ये जो loop है ये यहाँ से वापस रिटर्न करती है, यहाँ से जहाँ पर ये करली ब्रेसेस है, बॉडी ऑफ loop यहाँ पर एंड, आमतौर पर ये loop यहाँ से वापस मुड़ती है, लेकिन continue statement को अगर कंप्यूटर जब रीड करेगा वो यहीं से वापस कंप्यूटर को या कंट्रोल को loop के स्टार्ट में ले जाता है। तो ये continue statement का हमारा काम है। उम्मीद है आपको, अ, continue statement समझ आ गई होगी। आपने कागज़ पर भी प्रैक्टिस करनी है प्रोग्राम की, बुक से भी इनके प्रोग्राम्स को आपने पढ़ना है और अंडरस्टैंड करना है, और कंप्यूटर पर इसका प्रैक्टिकल लाजमी परफॉर्म करें। नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त देंगे। अल्लाह हाफिज़।